ओके ओके कल के लेक्चर में हम लोगों ने सिंगल लेवल इनहेरिटेंस देखा था। तो इनहेरिटेंस का मैंने आपको पर्पस बताया था। इनहेरिटेंस मतलब क्या होता है? कोई मुझे बताएगा? क्या पढ़ा था हम लोगों ने? तो इनहेरिटेंस मतलब deriving property of parent to the child called as inheritance right तो इसमें वही करना है। तो इसमें हम लोगों ने क्या किया था? पेरेंट और चाइल्ड ये दो क्लास लिए थे राइट इसके बाद अभी क्या करना है हमें? और एक क्लास लेना है राइट इस केस में वो क्लास का नाम क्या होगा? ग्रैंड पेरेंट होगा और हम लोग मल्टी लेवल बनाएँगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे अभी ऑब्ज़र्व कीजिए एक ग्रैंड पेरेंट है, फिर पेरेंट है, फिर चाइल्ड है। ठीक है, मान लीजिए चाइल्ड के पास उसने उसके पैसे से बाइक खरीद लिया राइट पेरेंट के पास उसके, उनके पैसे से कार है और जो ग्रैंड पेरेंट है, उनके उनके पैसे से क्या है? बंगलो है। बंगलो भी है और फार्म भी है और पापा के पास फ्लैट भी लेते हैं। राइट अभी आप बताइए मुझे, जैसे मैं यहाँ पे एक्सटेंस करूँगा जीपी ग्रैंड पेरेंट इसका मतलब क्या होगा? ग्रैंड पेरेंट की प्रॉपर्टी सब किसको आएगी? पेरेंट को आएगी। चाइल्ड को मैं एक्सटेंड कर रहा हूँ पेरेंट के साथ। तो पेरेंट की प्रॉपर्टी किसको आएगी? चाइल्ड को आएगी। वैसे ही यहाँ से यहाँ पे आएगा, यहाँ से यहाँ पे आएगा। इससे बोलते हैं मल्टी लेवल इनहेरिटेंस तो हम लोग इसका पहले प्रूफ करते हैं, फिर हम लोग सॉर्ट आउट करते हैं। तो आपको छोटा सा कोड लिख के दिखाता हूँ मैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। अगर किसी कुछ डाउट है तो बस चैट कीजिए। तो पेरेंट है, चाइल्ड है और अब और एक क्लास लेने वाले रहे क्लास ग्रैंड पेरेंट राइट तो हम लोगों ने पापा के, इनके पास क्या रखा था? ये रखा था, कार रखा था, बाइक, ठीक है। अभी जैसे मैंने बताया parent extends grand parent right. याद रखिए, एक चीज हमेशा याद रखिएगा, हम ऑब्जेक्ट हमेशा चाइल्ड का बनाते हैं। तो जैसे मैं चाइल्ड को ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, देखिए वो, वो क्या क्या एक्सेस पर कर पा रहा है। देखिए चाइल्ड का एक्सेस बनाया तो चाइल्ड क्या कर रहा है, पापा की कार भी एक्सेस कर पा रहा है और ग्रैंड पेरेंट का बंगलो भी एक्सेस कर पा रहा है। सब लोग एग्री उस पॉइंट पे, इसे बोलते हैं मल्टी लेवल इनहेरिटेंस। और आप इसको भी बना सकते हैं, मैं इसको ग्रैंड ग्रैंड पेरेंट भी होता है, राइट, ग्रैंड ग्रैंड पेरेंट ऐसे भी होता है। इसको मैं एक्सटेंड करता हूँ, सॉरी इसको नहीं, नीचे वाले को। यहाँ पे भी आप कर सकते हैं।
extends grand grand parent और मान लीजिए इनके पास फार्म है राइट तो ये सब विरासत में मिलते हैं राइट कुछ कुछ लोगों का पॉलिटिक्स में भी करियर पुरखों से आया हुआ है तो वे वाला लॉजिक हुआ। तो समझना सबको मल्टी लेवल में क्या होता है, आपको ऑब्जेक्ट चाइल्ड का बनाना है, ठीक है? इसमें और एक चीज़ होती है, मैं बताता हूँ। Just give me a second only हम लोग पहले इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है? या अगर आप यहाँ पे देखिएगा, मैंने क्या किया, अगर ऑब्ज़र्व किया तो यहाँ पे मैंने जो ऑब्जेक्ट बनाया है, वो है ग्रैंड पेरेंट का। Now what we will do तो मेरा पहले ग्रैंड ग्रैंड पेरेंट है, फिर ग्रैंड पेरेंट है, फिर पेरेंट है, और यहाँ पे चाइल्ड है। और मैंने यहाँ पे जो मेरा मेन क्लास है मेन मेथड है, इसके अंदर मैंने किसका ऑब्जेक्ट बनाया? चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बनाया। जब मैं चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, इसका मतलब क्या होता है? I can access my properties I can access parent property I can access grand parent property I can access grand grand parent properties बस इमेजिन कीजिए, यहाँ पे मैंने इस चाइल्ड की जगह पेरेंट का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है तो क्या होगा? तो पेरेंट के नीचे का नहीं होगा, जहाँ जिसका ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनाते हैं, उस लेवल का उसके ऊपर के लेवल का सब एक्सेस कर पाते हो। जैसे कि इस केस में अगर मैंने पेरेंट का ऑब्जेक्ट बनाया तो I can not access child property क्योंकि अभी कैसा होता नहीं है। पेरेंट कभी बेटों से कुछ मांगते नहीं राइट तो सेम लॉजिक यहाँ पे होता है। Now I am going to create object of parent यहाँ पे देखिए चाइल्ड का ऑब्जेक्ट लिया, इसीलिए वो चाइल्ड के भी प्रॉपर्टी कर पा रहा है बाइक भी कर पा रहा है कार भी कर पा रहा है बंगलो भी कर पा रहा है फार्म भी कर पा रहा है। Now I am going to create object of parent तो देखिएगा तो देखिएगा उसने बाइक नाम का प्रॉपर्टी नहीं बनाया राइट यहाँ पे उसने बाइक नाम का प्रॉपर्टी बना पा रहा है क्या, वो एक्सेस कर पा रहा है क्या, नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा? जैसे मैंने बताया, आप जहाँ का ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हो जिस लेवल का, उस लेवल का उसके ऊपर के सारे एक्सेस कर पाते हो राइट जैसे कि इस केस में मैंने पेरेंट का ऑब्जेक्ट बनाया, इसलिए ये वाला एरर दिया। जस्ट इमेजिन कीजिए, अगर मैं ग्रैंड पेरेंट का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ if I create object of grand parent तो मैं किसकी प्रॉपर्टीज़ करूँगा? ग्रैंड पेरेंट की प्रॉपर्टी एक्सेस कर पाएगा वो, और ग्रैंड पेरेंट के ऊपर की, मतलब ग्रैंड ग्रैंड पेरेंट की। तो यहाँ पे देखिए अभी दो क्लियर आया राइट किसी को भी डाउट है बताइए, मैं भी अनम्यूट कर रहा हूँ। और ऑटोमेशन के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ अभी बात कर सकते हैं, किसी कुछ डाउट है तो बताइए मेरे को।
सर ये मल्टी लेवल कब तक कर सकते हैं हम? कितने मतलब नीचे?
आपको जितना चाहे उतना तक सब,
अच्छा अच्छा ओके।
ठीक है?
सर आउटपुट नहीं दिख रहा है सर।
यही फ़ायदा है। एक सॉरी क्या हुआ?
अपन जितनी बार भी
आउटपुट नहीं
मैंने सर जी रनिंग नहीं किया तो आउटपुट कैसे दिखा आपको?
सर सिंगल लेवल का पेरेंट।
ओके ये मैंने आपको मल्टी लेवल बताया, याद रखिए, लेकिन एटोमेशन के लिए मल्टी लेवल का काम करना है। एटोमेशन के लिए एक काम की चीज़ है वो सिंगल लेवल वाला, कि जो अभी सबको पता चल रहा है। राइट अपने पास एक टेस्ट एनजी फ्रेमवर्क यहाँ पे देखिए। यहाँ पे एक क्लास होता है, ये इसके बारे में शायद आपको थोड़ा लेट पता चलेगा, लेकिन मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, हम लोगों ने कैसे किया, देखो। यहाँ पे जो टेस्ट केस है, देखो यहाँ पे एक्सटेंस कीवर्ड यूज़ किया, याद है? मतलब यहाँ पे एक ऐसा हम लोगों ने किया इसको। एक क्लास है टेस्ट एनजी नाम का एक क्लास बना है। बे I think base है ना, टेस्ट बेस टेस्ट बेस नाम का क्लास बना है। इस इस क्लास में मैंने क्या लिखा है पता है क्या? इस क्लास में मैंने लॉगिन करने का कोड लिखा है। Log in to the application ठीक है, मान लीजिएगा मेरे पास चार, पाँच मॉड्यूल्स है। फ़र्स्ट मॉड्यूल है ऐड बेनिफिशियरी, इसमें ऐड बेनिफिशियरी के रिलेटेड टेस्ट केसेस है, राइट? इसमें मेरे डिलीट बेनिफिशियरी के टेस्ट केसेस एजम कीजिए। इसमें मेरे मेक ट्रांजैक्शन के पेमेंट, मेक ट्रांजैक्शन के, और इसमें मान लीजिए आईएमपीएस है कुछ तो टेस्ट केसेस है। समझ में आ रहा सबको? अभी यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे एक बात बताइए, मुझे हर टेस्ट केस के लिए एप्लीकेशन को लॉगिन करने की ज़रूरत है, सब लोग मानते हो, राइट? मुझे एप्लीकेशन को लॉगिन करने की ज़रूरत है, तो मैं क्या करूँगा, हर एक टेस्ट केस में लॉगिन नहीं करूँगा। यहाँ पे लॉगिन का कोड लिखना है, यहाँ पे भी लॉगिन का कोड लिखना है, यहाँ पे भी लॉग, कोई तो म्यूट करेगा प्लीज़, ठीक है। यहाँ पे लॉगिन का, यहाँ पे लॉगिन का, ऐसा कोड लिखूँगा तो क्या होगा, मेरे नंबर ऑफ़ लाइंस बढ़ने वाले कि जिसका यूज़ नहीं है। अगर इन फ्यूचर कुछ चेंज हुआ तो मुझे सब में चेंज करना पड़ेगा, राइट? तो जैसे इनहेरिटिंग की जो कॉन्सेप्ट है, you can use a parent property. तो यहाँ पे मैंने लॉग इन किया, ये आपका पेरेंट हुआ इस केस में, और ये इसके बच्चे हुए child one, child two, child three, बराबर ना, ये चाइल्ड फोर। तो ऐसे ही मैं इसमें इसको मैं एक्सटेंड कर रहा हूँ, तो ऑटोमेटिक आपका लॉगिन की टेस्ट केस यही की कोड रेफर कर रहा है। चाइल्ड टू भी क्या कर रहा है, इसी को मेथड को कॉल कर रहा है। चाइल्ड थ्री भी आपको इसी को कॉल कर रहा है, चाइल्ड फोर भी इसी को कॉल कर रहा है। तो इसलिए इसलिए हम लोग टेस्ट एनजी में यूज़ करते हैं एक्सटेंड कीवर्ड। ये बस मैंने छोटा सा सिनेरियो बताया, और दो तीन चीजें हम लोग करते हैं जो बेस क्लास में होता है। देखिएगा तो आपको इस इस क्लास में जाना है तो क्या करना पड़ता है, कंट्रोल और आपका माउस का लेफ़्ट की दबाना पड़ता है। तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप ऑटोमेटिक इसमें जा सकते हो। तो इसमें उसका कोड लिखा होता है पूरा का पूरा, आप कर सकते हो, राइट। इस वजह से हम लोग करते हैं। इसके बारे में अभी ज्यादा मत सोचिए, इसके हम लोग बाद में लेने वाले हैं। तो बस याद रखिए टेस्ट एक्सटेंड में क्या होता है, मतलब जो भी चीज हमें बार बार लगने वाली है, जैसे लॉग इन करना है, लॉग आउट करना है, मैं उसको यहाँ पे लिखाऊँगा तो ऑटोमेटिकली ये कॉल कर पाएगा। तो मुझे हर बार हर मेथड में कॉल करने की जरूरत नहीं है।
बस मेथड मैंने एक जगह पे लिखा, उसको मैंने बहुत जगह पे कॉल किया। Now let's discuss the question ठीक है? तो अभी ये हुआ, अभी इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछते हैं? देखिए इंटरव्यू का क्वेश्चन क्या आता है पता है where you have use OOPS concept in your project right तो उसमें से ऊप्स कंसेप्ट में एक इनहेरिटेंस भी है तो सेम क्वेश्चन आएगा, बस आपको इसमें थोड़ा ट्रिक मतलब same question where you have use inheritance concept तो इसका आंसर क्या याद रखिए, मैं यहाँ पे मैं क्वेश्चन लिखना क्वेश्चन नाम का लिखा। मेरा आंसर क्या है? To move from test layer to base layer we have use inheritance concept याद है? अभी मैंने इसको वैसे ही किया था, देखिए, अपना जो फ्रेमवर्क था टेस्ट एनजी वाला, उसमें मैं वही बताना चाह रहा था। ये मेरा टेस्ट लेयर मतलब जहाँ पे मेरा टेस्ट केसेस है, देखो, यहाँ पे एड्रेस टेस्ट नाम कंसेप्ट आती है, जो टेस्टिंग में पढ़ाएँगे हम लोग। तो यहाँ पे टेस्ट लेयर है, यहाँ से आपको बेस लेयर में जाना है राइट तब के केस में हम लोग यूज़ करते हैं। समझ में आया सबको? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो कहाँ पे यूज़ करते हैं? इंटरव्यू में ये पूछते हैं, आप, आपने इनहेरिटेंस कब यूज़ किया? आपको बस ये सिंगल लाइन में बताना है। ठीक है? अभी इसके बाद का जो नेक्स्ट टॉपिक है that is called as polymorphism ये ओप्स कॉन्सेप्ट का सेकंड टॉपिक है Polymorphism ठीक है? पॉली मैनी क्या होता है? मैनी होता है मॉर्फिज्म मतलब बिहेवियर होता है मैनी बिहेवियर होता है। ठीक है? अभी मैं इसके याद रखिएगा Polymorphism के it has to type इसके दो टाइप होते हैं, इसको जरा बड़ा करता हूँ। ठीक है? याद रखिएगा it has two types first one है मेथड ओवरलोडिंग इसी को याद रखिएगा कंपाइल टाइम Polymorphism बोलते हैं। बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। कंपाइल टाइम पूछते हैं, फिर उनको पता ही नहीं चलता क्या बोलना चाहते हैं। कंपाइल टाइम Polymorphism सेकंड है, इसी को बोलते हैं मेथड ओवर राइडिंग और इसी को बोलते हैं रन टाइम Polymorphism ठीक है? अभी हम लोग मेथड ओवरलोडिंग के बारे में बात करते हैं। तो what is mean by method overloading और कंपाइल टाइम Polymorphism क्या होता है? ओके जस्ट एग्जांपल देता हूँ मैं तो आपको थोड़ा पिक्चर क्लियर हो जाएगा। मान लीजिएगा मुझे एडिशन करना है दो नंबर की, तो ऐड लिखा मैंने, यहाँ पे हम लोग कैसे लिखते हैं हमेशा code public void add int, यहाँ पे दो लिखता है यानी दो नंबर का addition, int a comma int b. इसके अंदर मैं कोड लिखूँगा int sum is equal to A plus B फिर पब्लिक वॉइड मुझे तीन नंबर का एडिशन करना है। Add three int a comma int b comma int c इसमें तीन नंबर का एडिशन करेंगे। Int sum a plus b plus c अभी मुझे पब्लिक वॉइड मुझे चार नंबर का एडिशन करना है। Int a comma int b comma int c comma int d. So int sum is equal to a plus b plus c plus d. तो मुझे एक बात बताइए, ऐसे मेरे मान लीजिए सौ सौ नंबर का एडिशन है तो मेरे सौ मेथड्स हो जाएँगे। ठीक है? अभी दिक्कत क्या हो रहा है पता है क्या? आपको हमेशा इसका नाम याद रखना पड़ रहा है। ऐड इसके आगे टू लिखा है, इसके आगे थ्री लिखा है राइट आपको नहीं लगता ये बुरी चीज़ है? तो इन लोगों ने क्या किया पता है क्या? इन लोगों ने क्या सोचा है, क्यों ना हम इसकी जगह पे कुछ और करते हैं। इन लोगों ने क्या किया पता है क्या? इसको कॉपी करने ऑप्शन एक मिनट यार। ठीक है तो यहाँ पे मुझे हर बार वो नाम याद रखने पड़ रहे। तो उन लोगों ने क्या सोचा है कि क्यों ना हम इसकी जगह पे, ठीक है, इन लोगों ने क्या सोचा इसकी जगह पे हम लोग, एक सेकंड ना, अभी यहाँ पे रेप करते हैं। ठीक है, ये लोग क्या बोल रहे हैं, इसकी जगह तुम ये ऐसे लिखो, ऐड ऐड ऐड। मतलब क्या बोलना चाहता हूँ मैं, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि इसकी जगह सब नाम सेम कर दो, इनके नाम सेम कर दो, बस इनके पैरामीटर के बेसिस पे डिसाइड होगा कि कौन सी मेथड को कॉल करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल, मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, ये वाला तो कंसेप्ट समझ में आया सबको। तो मेरा इस केस में मेथड के सबके नाम सेम होंगे, बस मेरा आर्ग्यूमेंट डिसाइड करेगा मुझे कौन सी मेथड रन करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरे पास ऐड नाम की मेथड है, मैं यहाँ पे लिखता क्लास मेथड ओवरलोडिंग, जैसे मैंने बताया था क्या करना चाहता हूँ मैं, पब्लिक वाइड ऐड, अरे यार क्या किया उसने, एक second, int a comma int b, Okay, int sum is equal to a plus b s y s o sum. तो अभी मैं ऐसा इंप्लीमेंट कर रहा था, यहाँ पे ऐड टू था, यहाँ पे ऐड थ्री करता हूँ, इंट सी, यहाँ पे मैं ऐड फोर करता हूँ, राइट। तो यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ रहा है, मुझे हर बार उसका नाम याद रखना बहुत दिमाग घूम रहा है, राइट। तो मुझे ऐसा कॉल करना पड़ रहा है, सी डॉट ऐड, देखो ऐड टू लिखो, फिर यहाँ पे ऐड फोर लिखा तो फोर वैल्यू पास कीजिए। मुझे मुझे सी डॉट ऐड किया, ऐड थ्री किया तो मुझे तीन पैरामीटर लिखना पड़ेगा, राइट। फिर मैं सी डॉट ऐड टू लिखता हूँ, तो मैं वन कॉमा थ्री लिखा, राइट। देखिए मेरे नाम दिखने में भी बोरिंग लग रहा है, याद रखने में भी बोरिंग लग रहा है। तो इन लोगों ने क्या किया, इसकी जगह पे, इसकी जगह उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम इसका नाम ही सेम करते हैं, सबका मेथड ओवरलोडिंग की कंसेप्ट हुई है, इसका नाम ही हम लोग सेम करते हैं, वो खुद ब खुद ढूंढ लेगा उसको क्या रन करना है, इसकी इसको निकाल दिया उसने। जैसे कि अगर यहाँ पे देखिए सी डॉट ऐड लिखा है, सी डॉट ऐड लिखा है, सी डॉट ऐड लिखा, वो कंफ्यूज हो जाएगा, उसको कौन सा मेथड रन करना है। बट ये कौन सा डिसाइड करे, यहाँ पे कितने पैरामीटर्स है, चार पैरामीटर्स है, तो चार पैरामीटर यहाँ पे भी है, तो इसको कॉल करेगा। अभी यहाँ पे तीन पैरामीटर है, तो ये किसमें हो रहा, ये तीन पैरामीटर मतलब ये वाला मेथड कॉल होगा, ये दो पैरामीटर है इसलिए ये दो पैरामीटर वाला कॉल होगा, इससे बोलते हैं मेथड ओवरलोडिंग बोलते हैं सिंपल वर्ड में। देखिएगा अभी, तो यहाँ पे चार पैरामीटर है तो इसने चार पैरामीटर वाले में कॉल किया, आया। फिर यहाँ पे तीन पैरामीटर है इसलिए तीन पैरामीटर वाले में कॉल किया, बराबर है। यहाँ पे दो ही पैरामीटर इसलिए दो पैरामीटर में कॉल किया, राइट। इसे बोलते हैं मेथड ओवरलोडिंग, राइट। तो हम लोग इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो मुझे मेथड ओवरलोडिंग के बारे में क्या क्या समझ में आया, तो मेथड ओवरलोडिंग मुझे एक चीज से समझ में आई कि यहाँ पे क्या होता है अपना, सबके मेथड नेम सेम होते हैं, मेथड नेम्स आर सेम. मुझे क्या पता चला, मेथड नेम सेम है, बट उसके जो आर्गुमेंट्स थे आर डिफरेंट।
उसके आर्गुमेंट क्या है? डिफरेंट है। दूसरी चीज़ मुझे क्या समझ में आई? देखिए, जो मेथड ओवरलोडिंग था, मेरे सारे के सारे मेथड एक ही क्लास में, कुछ और क्लास में नहीं है राइट तो सेकंड पॉइंट है all methods are in same class third point क्या पता चला मुझे? यहाँ से at compile time it decides which method to be execute. Compile time मतलब आप देख के पता सकते हैं हाँ यार ये हाँ थ्री वाला है तो थ्री वाला में रन होगा तो कंपाइल टाइम होता है। और दूसरा जो रन टाइम है उसमें क्या होता है रन होने के बाद वो डिसाइड करता है मतलब रन होते समय डिसाइड कौन से मेथड एग्जीक्यूट करना है राइट इसे बोलते हैं मेथड ओवरलोडिंग और इसे ही बोलते हैं compile time polymorphism now we will go for question answer discussion so I will stop the recording देखिए, अभी मैंने जो नोटपैड में जो भी पॉइंट्स लिखे, इसका और इसका कंपैरिजन देखिए। सबका मेथड नेम सेम है राइट बट आर्गुमेंट डिफरेंट देखिएगा। इस केस में ऐड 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 सबका मेथड नेम सेम है, बस उनके आर्गुमेंट अलग है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अलग है, यहाँ पे अलग है, यहाँ पे अलग है आर्गुमेंट अलग अलग राइट ये फ़र्स्ट पॉइंट हुआ। सेकंड पॉइंट क्या है? All method are in same class देखिएगा, अगर ऑब्ज़र्व किए सारे मेथड किसमें है? Java basic sorry method overloading नाम के क्लास में है, किसी और क्लास में नहीं है राइट इसे बोलते हैं मेथड ओवरलोडिंग तो ये कंपलसरी रूल है राइट तीसरी चीज़ एट कंपाइल टाइम मतलब आप जब सेव करते हो, तभी वो डिसाइड करता है उसको क्या रन कौन सी मेथड एग्जीक्यूट होने वाली अभी देख के बता सकते हैं ना ये कौन सी मेथड रन करेगा राइट राइट
हो.
इसे बोलते हैं मेथड ओवरलोडिंग ओके अभी किसी कुछ पूछना है क्या? तो क्योंकि नहीं तो मैं अगले टॉपिक
तर याला आपण कशासोबत कंपेअर करू शकतो सर मेथड ओव्हरलोडिंगला Polymorphism.
ओवर राइडिंग बरोबर ओवर राइडिंग बरोबर हाँ सेकंड पॉइंट है तो।
अच्छा.
ठीक है, अभी मैं सबको म्यूट कर रहा हूँ hold on
Hello sir.
hold on hold on एक मिनट एक मिनट। ठीक है तो हम लोगों ने अभी मेथड ओवरलोडिंग देखा right now we will go for method override let me copy this code to the main code so that it will better for you to execute. Now next topic is the method overriding. So let's go for method overriding. Method overriding, or it is also called as runtime polymorphism. ठीक है, चलते हैं। तो मेथड ओवरराइडिंग के बारे में पहले बताता हूँ। तो इस केस में क्या होता है, method name and arguments are same. दूसरी चीज, all methods should be in different class. तीसरा, there should be inheritance between them, उनके बीच में इनहेरिटेंस होना चाहिए। और in this case child methods always, child method always, child methods get executed always, हमें हमेशा याद रखिएगा। ठीक है, ठीक है। अब हम इसको इंप्लीमेंट करते हैं। तो मुझे क्या करना है, सिंपल देखिए यहाँ पे मैंने आपकी पॉइंट लिखा है, आपका मेथड नेम सेम होता है, इवन आर्गुमेंट में सेम होता है, बट आपके जो भी मेथड्स है दैट इन डिफरेंट क्लास, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं पहले। ये ऐड लिखा तो मुझे पहले जैसे मैंने बताया था कि all methods are in different class, तो मेरे जो भी मेथड्स है वो हमेशा डिफरेंट क्लास में होना चाहिए। और इनके बीच मैंने क्या लिखा है, इनहेरिटेंस होना चाहिए, राइट, हम लोग इनहेरिटेंस लिखते हैं। ठीक है, ये भी मेरा ऐड मेथड है, यहाँ पे मैं मेथड ओवरराइडिंग लिखता हूँ, नहीं यहाँ पे मैं पेरेंट लिखता हूँ, बेटर रहेगा, पेरेंट, और हमेशा की तरह यहाँ पे चाइल्ड लिखता हूँ, चाइल्ड एक्सटेंड्स पेरेंट्स, राइट। और हम, मैंने जैसे आपको पढ़ा है, हम हमेशा ऑब्जेक्ट चाइल्ड का बना, पढ़ाते, बनाते हैं, ठीक है ना। देखो मैंने जो लिखा वही लिखा है, देखो method name and argument are same. तो देखिए यहाँ पे मेरे मेथड का नाम क्या है, ऐड है, यहाँ पे भी ऐड है, उनके आर्ग्यूमेंट भी सेम है, यहाँ पे दो पैरामीटर्स है, यहाँ पे भी दो पैरामीटर्स है, राइट। तो पहला first one, all method should be in different class. देखिए मेरा ये जो ऐड नाम का मेथड है ये पेरेंट क्लास में, और यहाँ पे जो ऐड नाम का मेथड है ये चाइल्ड क्लास में। There should be inheritance between them. देखिए ये जो पेरेंट क्लास और चाइल्ड क्लास इनके बीच में इनहेरिटेंस है, हाँ है। ऑलवेज चाइल्ड मेथड का एग्जीक्यूट, यहाँ पे चाइल्ड की मेथड एग्जीक्यूट होती है, पेरेंट की मेथड एग्जीक्यूट नहीं होती। तो आपको इसका रीजन बताता हूँ क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सी डॉट ऐड किया है, बराबर ना, तो C dot add one comma three किया है, मतलब यहाँ पे भी दो पैरामीटर्स है, तो इसको ऑप्शन है, ये भी एग्जीक्यूट कर सकता है या फिर ए भी एग्जीक्यूट कर सकता है। बट जावा ने जो कंसेप्ट दिया है रन टाइम Polymorphism में, यहाँ पे पेरेंट का मेथड रन नहीं होता, यहाँ पे चाइल्ड का मेथड रन होता है। रिमेंबर माय वर्ड, ठीक है, देखिएगा।
ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऐड वन कॉमा थ्री है तो यहाँ पे ऐड है, यहाँ पे वन कॉमा थ्री यहाँ पे भी आ सकता है, ऐड वन कॉमा यहाँ पे भी आ सकता है, लेकिन वो हमेशा चाइल्ड का मेथड एग्जीक्यूट करता है। Remember this is more important, right. तो उसने चाइल्ड का मेथड एग्जीक्यूट किया, जिसे बोलते, इसे बोलते हैं मेथड ओवरराइडिंग बोलते हैं। और याद रखिएगा, इसे हम लोग रन टाइम Polymorphism क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसने रन टाइम पे डिसाइड किया कौन से मेथड को रन करा। जैसे कि यह जब यहाँ पे आता है, when it come to this point, तब उसे पता चलता है हाँ इसके पास भी ऐड है, इसके पास भी ऐड है, इसमें भी दो पैरामीटर, इसमें भी दो पैरामीटर, और मुझे जो कॉल किया वो भी दो पैरामीटर है। तो रन टाइम पे डिसाइड करता है मुझे पेरेंट के पास नहीं चाइल्ड के पास जाना है, राइट। अभी हम लोग डिस्कस करते हैं why they have implemented run time polymorphism, right. आपको एक छोटा सा एग्जांपल देने का ट्राई करता हूँ तो शायद आपको पता चलेगा। अब इसका एग्जांपल कैसे ले सकते हैं हम लोग, मान लीजिएगा अंबानी के पास, राइट, आपको सबको पता है अंबानी का बहुत बहुत पैसा है, राइट। उसके बेटे का, उसका बेटा है, अंबानी बोल रहा है कि अंबानी के पास अभी क्या है, जियो का चल रहा है, जियो का फोन बहुत बढ़िया चल रहा है। उसका बेटे के पास अभी उसका अंबानी क्या चाहता है कि मेरा बेटा भी जियो के फोन में बिजनेस करे, मतलब उसे वो चाहता है कि मेरा बेटा मेरे बिजनेस में हाथ बढ़ाए, तो वो जियो का फोन को ही का जो बिजनेस है उसे एक्सपांड करे, उसे क्या बोले, एक्सपांड करें, ठीक है। लेकिन मान लीजिए अंबानी जो यूज कर रहा है वो फोर जी की टेक्नोलॉजी यूज कर रहा है, राइट, फोर जी की जो अभी पुरानी हो चुकी है। लेकिन बेटा चाहता है कि नहीं यार हम लोग क्या करते, जियो आप जैसे बोल रहे हैं मैं वैसे ही करता, मैं जियो का फोन को ही बड़ा करती, ये वाला बिजनेस हम लोग उसको बड़ा करते, लेकिन मैं फोर जी पे नहीं करूंगा, मैं इसको फाइव जी पे रन करूंगा, राइट। जब मैं चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बनाता हूं तो दोनों भी उसके पास जियो के फोन है, यहाँ पे भी जियो के फोन है, इसके भी पैरामीटर सेम, इसके भी पैरामीटर सेम है, बट कौन सा रन होगा इस केस में, फाइव जी वाला रन होता है। तो इस केस में हम लोग इसे बोलते हैं मेथड ओवरराइडिंग बोलते हैं। या फिर इसको और एग्जांपल से मैं बताना चाहता हूँ, अगर मान लीजिए पेरेंट के पास कुछ प्रॉपर्टी है, राइट, उसके पास कुछ प्रॉपर्टी है उनके पास, चाइल्ड के, के पास, चाइल्ड क्या चाहता है, मुझे मेरे पापा की प्रॉपर्टी नहीं चाहिए, I want to do on my own, मुझे मेरे पैसे के ऊपर कुछ करना है, मेरे दम के ऊपर करना है, मुझे आपकी प्रॉपर्टी से कुछ भी इंटरेस्ट नहीं है। तो इसे हुआ कि नहीं मेथड ओवरराइडिंग, तो पापा का जो भी बिजनेस है उसको ओवरराइड करके उसने चाइल्ड का बिजनेस चालू किया, राइट, इसे बोलते हैं मेथड ओवरराइडिंग, राइट, ठीक है। तो इस केस में आपकी जो पेरेंट की प्रॉपर्टी होती है, मतलब मेथड, वो कभी एग्जीक्यूट नहीं होती, वो हमें चाइल्ड की एग्जीक्यूट होते हैं। इसीलिए मैंने यहाँ पे भी लिखा है always get child's method executed, right. मैंने यहाँ पे भी लिखा है, कहाँ है अपना, राइट तो हम लोग अभी ये इसके ऊपर पॉज करते हैं और क्वेश्चन आंसर लेते हैं। ठीक है? अभी सबको I think method overriding के बारे में समझना है राइट अभी इंटरव्यू की में क्या पूछते हैं? इंटरव्यू का सबसे फेवरेट क्वेश्चन ये है कि ये बाबा डिफरेंस क्या क्योंकि इसके एक ही बाण से दो निशाने होते हैं राइट वैसे बोलते हैं ना हम लोग। एक ही चीज़ नहीं उसमें दो निशान है। तो क्या आएगा? Difference between method overloading and method overriding right तो आपको भी पता है डिफरेंस क्या मैंने जो लिखा है वही डिफरेंस है। तो मेथड ओवरलोडिंग के बारे में ये लिखिए।
Same method different
right तो मैं यहाँ पे मेथड ओवरलोडिंग तो मैं और यहाँ पे मेथड ओवरराइडिंग के बारे में। राइट ये हुआ। यहाँ पे जैसे मैंने बताया मेथड ओवरराइडिंग के लिए फोर पॉइंट है। यहाँ पे नीड होता है नीड ऑफ़ इनहेरिटेंस यहाँ पे नीड है क्या इनहेरिटेंस की? मेथड ओवरलोडिंग में नहीं है। No need of inheritance ठीक है, अभी किससे कुछ डाउट है क्या बताइए मुझे?
no need of any
ठीक है फिर। आई थिंक आज के ओके और एक क्वेश्चन था राइट लास्ट क्वेश्चन पूछते हैं। अभी किसी ने पूछा in your project where you have use क्या बोलते हैं? Method Overloading
State.
over overriding.
Sir जी सुनिए ना ओवरलोडिंग का भी देते हैं आंसर इसका भी देते हैं। तो implicit wait is the best example अभी बहुत लोगों को क्वेश्चन है इम्प्लिसिट वेट क्या है। तो सुनिएगा, जब हम लोग, क्या बोलते हैं सर जब हम लोग सेलिम पढ़ेंगे, तब इम्प्लिसिट वेट के बारे में डिफरेंट लाएँगे। तो बस अभी के लिए याद रखिए इम्प्लिसिट वेट आता है। बस याद रखिएगा, जब वो पॉइंट आएगा डेफिनेटली आपको ये फ़ाइल ओपन करके मैं यहाँ पे दिखाऊँगा so don't worry about it तो मेथड ओवरराइडिंग इसका आंसर है। यहाँ पे आता है फाइनलाइज मेथड एक करके होती है फाइनलाइज मेथड इसके बारे में बताऊँगा आपको, जो गार्बेज कलेक्टर काम करती है। यहाँ पे कभी कभी हम लोग लिखते हैं at the rate run all ये होता है, ये वाला भी एक मेथड होता है, ऐसे एक पैट ऑप्शंस होते हैं, आपको यहाँ पे भी दिखा सकते हैं एट द रेट डिबग।
मैं अभी अभी दिखा देता हूँ तो आपका काम भी बने। इम्प्लिसिट वेट का आपको पहले दिखा देता हूँ। तो इम्प्लिसिट अपना पास फ्रेमवर्क भी है। हम्म, कहा गया अपना टेस्ट एनजी नाम का फ्रेमवर्क राइट इसके अंदर मैं रेडियो में जाऊँगा इसको एक्सटेंड में बेस्ट क्लास में हमेशा वो होता है। इसमें जाऊँगा यहाँ पे कहाँ पे दिख रहा है क्या आपको? हम्म, कहाँ का इम्प्लिसिट वेट हाँ देखिएगा इम्प्लिसिट में मैं बोल रहा था इम्प्लिसिट वेट इम्प्लिसिट वेट तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे टाइम यूनिट डॉट सेकंड है इसकी जगह मैं माइक्रो सेकंड भी कर सकता हूँ इसकी जगह मैं आवर्स भी कर सकता हूँ। या तो देखिए मेरा पैरामीटर चेंज हो रहा है मतलब ये पैरामीटर मेरे चेंज होते जा रहे हैं तो इससे बोलते इम्प्लिसिट वेट राइट तो मेरा क्या इस केस में मेथड नेम सेम रहा बस ये जो यहाँ पे जैसे इन स्ट्रिंग ये भी किया तो भी पैरामीटर चेंज हुआ राइट मैंने बताया था आपको एग्जांपल भी दिया था। तो सेम यहाँ पे सेकंड है अभी माइक्रो सेकंड है आवर्स है मिली सेकंड है ये भी कर सकते हैं। तो आपका पैरामीटर चेंज तो ये हुआ इम्प्लिसिट वेट अभी किसी को डाउट है इस केस में?
तर इथे तर फक्त एकच मेथड आहे ना.
एकच मेथड है पण पैरामीटर्स अलग अलग है ना सर जी। इससे तो इम्प्लिसिट वेट बोलते हैं ना। तो ये
सर पण ते
नहीं नहीं for for for
डिफाइन कहीं तो किए हुए है सर सुनिए ना सुनिए मेरी सुनिए ना मेरी बात मेरी बात सुनिए। ये किसी को कहीं पे तो ऑलरेडी डिफाइन किया हुआ चुका है यहाँ पे। समझ में आ रहा है मैं क्या बोलूँ? ये कहीं पे तो डिफाइन किया हुआ हुआ है। अगर आपको चाहिए तो ये लीजिए चलो आपके लिए।
ओके इसका इम्प्लीमेंटेशन कहीं पे है तो उसको हम लोग यहाँ पे कॉल कर रहे हैं।
ठीक है? हाँ। बस हाँ यहाँ पे देखिए। अभी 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 आपका डाउट क्लियर हुआ?
Yes sir.
ऐसा नहीं होता ठीक है? चलो आपके लिए बता रहा हूँ। हुआ क्या नहीं? मेथड नेम सेम है बस मेरा पैरामीटर अलग हुआ। जैसे यहाँ पे भी इंट है इंट है इंट स्ट्रिंग लिखा खत्म अलग अलग हुआ। ठीक है? ये हुआ मेथड ओवरलोडिंग हुआ। अभी मेथड ओवरलोडिंग यहाँ पे देखिए मैंने कभी कभार यहाँ पे लिखा हुआ है। कहाँ पे घर है यार? इसमें नहीं पता चल रहा है। डायरेक्ट टेस्ट वाला मेथड कहाँ पे? होल्ड ऑन एक सेकंड दीजिए बस मुझे। कहाँ पे तो लिखा था यार? एक ही सेकंड दीजिए अपना कुकुम्बर में है क्या? ठीक है अभी मेरे पास नहीं है आपको बाद में दिखाता अभी अभी इसमें टाइम नहीं वेस्ट करते। ठीक है इसको बाद में रन करते हैं।
सर इंटरव्ह्यू मध्ये एक्झॅक्ट कसं आन्सर द्यायचं म्हणजे या गोष्टी?
मैंने लिखा है वही आंसर देना आपको सेम पढ़ना। ठीक है? इंटरनेट से देना है। वे इन पूछते इम्प्लिसिट ये बाद में देखने वाला सर जी ये ये पढ़ना है।
तो ये हम बाद में देखने वाले हैं ना इम्प्लिसिट वेट और फाइनलाइज हाँ हाँ।
ये तो देखने वाला है सर जी करना है ना इसके बिना काम ही नहीं बनता अपना।
हाँ तो वही ओके सर।
ठीक है? और किसी कुछ पूछना है क्या?